हेलो फ्रेंट्स Yay用 मैं आपको बताने चल्ती हूं कठहल कि सबजिक कैसे बनाते हैं बिलकुल नए तरीके से यहां ही ने लिया हूआ है एलिकर को बिल्कुल अच्छे तरीके से कलेण करके इसे base के दो बेंगे एक बाग कटल को अच्छे तरीके से छील करके हम अभम से पानी में उबाल लेंगे प्रेशर कुकर में दो सीटी लगा लेंगे इक कटल कितने अच्छे से हो चुगा है कटल को हम एक जन्नी के मदद से छान लेंगे चान करके और इसे हम आलू मैसर से मैस कर देंगे सारे कठोल को बिल्कुल बारिक मैस करेंगे चलिए अब हम इसके मसाले तैयार कर लेते हैं यहां हम डालते हैं एक टी स्पून जीरा एक टी स्पून काले मिर्च एक टी स्पून खड़ा धनिया दो हरी इलाईची बड़ी आठ से दस लैसोन काली की और एक टी स्पून हल्दी पाउड़ा पान से छे हरी मिर्च और हाफ टुकडा प्याज थोड़ा पाने इसमें एड़ करते हैं और हम मसाले को अच्छे तरीके से ग्रैंड कर लेंगे दो बारे कटे हुए प्याज और हम साथ में ही जो मसाला ग्रैंड किया हुआ था हटल में अच्छे तरीके से डाल कर और मिक्स करते हैं स्वाद अनुसान नमक डालेंगे इसमें और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे अब हम एक पैन को गरम कर लिया हुए है इसमें हम डालते हैं सरसुत तील तील अच्छे तरीके से गरम हो जाने दें पी नमीज में डालते हैं दो तीज पत्ता दो सुखी लाल मिर्ची एक टीस्पून जीरा और इसे अच्छे तरीके से चटकने दें अब हम इसमें डालते हैं जो कठल के सारे मिक्स की होए थे इसमें हमने और इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स करके और धीमी आज पर इसे हम पकाएंगे इसको ढग देंगे ढग करके हम बीच बीच में चलाते रहेंगे और मसाले को धीमी आज पर हम पकने देंगे ताकि मसाले तो कच्छे हैं और वह धीमी आज पर बिल्कुल अच्छे तरीके से पक जाएंगे यह सबजी खाने में बहुत टेस्टी लगता है देखिए बिल्कुल इस तरीके से सबजी ड्राई हो जाएगा सबजी अच्छे तरीके से हो चुका है अब हम इसमें डालते हैं धनिया पत्ता ड्राई हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और गर्मा गरम कटहल की सबजी हम सर्फ करेंगे दोस्तों अगर यह कटहल की आपको डिसेश पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें थेंक यू और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें करेंगे तरीके साथ में दोस्तों आपको लाइक यह लाइक हम सर्फ काया करें खेंगे थे लाइक